हेलो बच्चों, नेक्स्ट यूनिट स्टार्ट करते हैं, unit number three, Newton's laws of motion. तो Newton's laws of motion को डिस्कस करने से पहले सबसे पहले हमें फोर्स का पता होना चाहिए कि what is force. तो देखो फोर्स क्या होता है, force is an external effort in the form of push और पुल। एक एक्सटर्नल एफर्ट है, यानी बाहर से लगाया हुआ कोई भी पुश या पुल है जो क्या करता है, किसी भी बॉडी को अगर वो रेस्ट पे है तो उसमें मोशन प्रोड्यूस कर सकता है या फिर प्रोड्यूस करने की कोशिश करता है। और क्या कर सकता है, स्टॉप्स और tries to stop a moving body. अगर कोई बॉडी पहले से ही मूविंग है, चल रही है, तो उसको रोक भी सकता है और रोकने की कोशिश करेगा, या फिर किसी बॉडी की डायरेक्शन भी चेंज कर सकता है। तो देखो अगर जैसे हमारे पास कोई बुक रखी है, टेबल पे कोई बुक रखी है, book lying on a table, suppose ये बुक यहाँ पे रखी हुई है टेबल पे, अगर हम इस पे फोर्स लगाए, पुश करें इसको, तो ये इस डायरेक्शन में मूव करेगी। अगर इसके ऊपर हम फोर्स लगाएं तो ये इस डायरेक्शन में मूव करेगी, यानी इसको हम अगर पुश करें तो ये जो है इसकी जो पोजीशन है वो चेंज हो जाएगी। तो ये फोर्स हो गया in the form of push. और इसको अगर इस बुक को हम पुल भी कर सकते हैं, तो पुल करेंगे तो भी क्या होगा, इसकी पोजीशन चेंज हो जाएगी। तो लेकिन इसमें तो क्या हो रहा है, पोजीशन चेंज हो रही है, लेकिन अगर हमारे पास कोई बहुत बड़ी दीवार है और दीवार को अगर हम धक्का दें तो क्या होगा, हम फोर्स तो लगाएंगे लेकिन क्या होगा, पोजीशन चेंज नहीं होगी। तो यानी जो फोर्स है वो जो पोजीशन चेंज करता है या करने की कोशिश करता है, इसलिए यहाँ पे ऐसे लिखा है हमने, प्रोड्यूस और tries to produce motion in the body. और अगर हमारे पास सपोज कोई बॉल है, बॉल ऊपर से गिर रही है, अगर हम उसको कैच कर ले तो उसको हम रोक सकते हैं, यानी वो मोशन में थी और हमने उसको स्टॉप कर दिया। लेकिन अगर बहुत बड़ी चट्टान है, कोई बहुत बड़ा स्टोन है, ऊपर से गिर रहा है, तो हम उसको रोक नहीं पाएंगे बिल्कुल भी, क्योंकि वो हमें चोट लग सकती है उससे और बहुत भी हैवी मास का भी होगा, इस वजह से उसको हम रोक नहीं पाएंगे। डायरेक्शन को कैसे चेंज कर सकता है, जैसे अगर हमारे पास हम रस्सी से बांध के कोई स्टोन और घुमाए किसी डायरेक्शन में, तो किसी भी बॉडी की जो नेचुरल टेंडेंसी होती है वो स्ट्रेट लाइन की होती है, लेकिन अगर हम उसको हम फोर्स प्रोवाइड करते हैं, सेंट्रीपिटल फोर्स होता है, तो उससे हम उस जो स्टोन है वो लगातार जो है सर्कल पाथ में घूमता रहेगा। तो ये तो हो गया हमारा फोर्स। इसकी जो एसआई यूनिट है और इसकी जो डायमेंशन है वो हम बाद में डिस्कस करेंगे। इसकी दो टाइप की जो यूनिट्स हैं, उससे पहले हम लीनियर मोमेंटम पढ़ते हैं। देखो लीनियर मोमेंटम क्या होता है, linear momentum of a body is defined as Product of mass of the body, product of mass of the body and its velocity. तो मास और वेलोसिटी की जो प्रोडक्ट होती है उसको लीनियर मोमेंटम बोलते हैं। इसको हम पी से डिनोट करते हैं, स्मॉल पी, और ये एक वेक्टर क्वांटिटी है क्योंकि वेलोसिटी क्या है, एक वेक्टर क्वांटिटी है, तो जो लीनियर मोमेंटम है वो भी क्या है, एक वेक्टर क्वांटिटी है। अगर इसकी एसआई यूनिट की बात करें, SI unit of linear momentum, SI unit क्या होगी, देखो मास की यूनिट क्या होती है किलोग्राम, और वेलोसिटी की क्या होती है मीटर पर सेकंड। तो इसकी जो यूनिट हो गई वो होगी किलोग्राम मीटर पर सेकंड। अब dimension formula of linear momentum, इसका जो डायमेंशन फॉर्मूला है वो यहीं से फाइंड आउट कर सकते हैं इस फॉर्मूले से। देखो जो मास का होगा वो क्या होता है एम, और dimension formula of linear momentum क्या हो जाएगा एम एल टी की माइनस वन। अब देखो न्यूटन्स फर्स्ट लॉ क्या है, according to this law a body continues to be in its state of rest और of uniform motion along a straight line unless it is acted upon by some external force. देखो इसका मीनिंग क्या है कि किसी भी बॉडी, किसी भी बॉडी की पोजीशन तब तक चेंज नहीं हो सकती जब तक हम उस पर कोई एक्सटर्नल फोर्स ना लगाएं। तो एग्जाम्पल के लिए देखें, सपोज हमारे पास कोई बुक है, एक टेबल पे अगर कोई बुक रखी है या कोई भी ऑब्जेक्ट हो सकता है, एक टेबल पे कोई भी ऑब्जेक्ट रखा हुआ है और इसको जब तक हम इसके ऊपर फोर्स नहीं लगाएंगे तब तक क्या होगा, ये रेस्ट पे ही रहेगी। क्लियर? तो जब तक ये इसके ऊपर हम फोर्स नहीं लगाएंगे ये रेस्ट पे ही रहेगी, यानी ये अपनी पोजीशन अपने आप चेंज नहीं कर सकती। ऐसे ही मोशन की बात करें, अगर कोई भी बॉडी अगर मोशन में है, मोशन में है तो तब तक मोशन में ही रहेगी जब तक उसे रोकने के लिए हम कोई एक्सटर्नल फोर्स ना लगाएं। जैसे एक बॉल है, बॉल हमारी फ्लोर के ऊपर चल रही है, हमने उसको एक पुश करा और बॉल जो है फ्लोर के ऊपर चल रही है, तो वो मोशन में है। लेकिन अगर वहाँ फ्लोर का फ्रिक्शनल फोर्स ना हो या फिर एयर का रेजिस्टेंस ना हो तो जो बॉल है वो कंटिन्यूस अपनी जो मोशन में है वो चलती रहेगी, बिल्कुल भी नहीं रुक पाएगी। न्यूटन्स फर्स्ट लॉ क्लियर होगा। तो देखो अब इसको एक हम एक और नाम देते हैं लॉ ऑफ इनर्शिया। इसको लॉ ऑफ इनर्शिया क्यों बोलते हैं? देखो इनर्शिया क्या होती है कि किसी भी बॉडी की प्रॉपर्टी होती है कि वो खुद अपनी पोजीशन को चेंज नहीं कर सकती। छोटी क्लास में एक एग्जांपल देखा होगा आपने कि अगर हमारे पास कोई ग्लास है, ग्लास के ऊपर अगर हमें कार्डबोर्ड रख दें, कार्डबोर्ड रखेंगे, जैसे ग्लास है, और इसके ऊपर हमने एक कार्डबोर्ड रखा हुआ है, कार्डबोर्ड के ऊपर कोई कॉइन रखते हैं और इस जो कार्डबोर्ड को इसको अगर हम फ्लिक करें अपनी उंगली से तो क्या होता है, जो ये जो कॉइन है, ये कॉइन, ये कॉइन जो है गिलास के अंदर गिरेगा। देखा होगा ये एक्टिविटी। तो देखो ऐसा क्यों होगा, क्योंकि हमने जो फोर्स लगाया है वो फोर्स हमने लगाया है इस कार्डबोर्ड पे, इस कार्डबोर्ड पे हमने फोर्स लगाया है, इस कॉइन पे हमने फोर्स नहीं लगाया। तो ये जो इसकी जो पोजीशन थी वो पहले क्या थी, रेस्ट की पोजीशन थी। तो इसके ऊपर जब हमने फोर्स ही नहीं लगाया तो ये अपनी जो रेस्ट की पोजीशन है उसी में रहना चाहेगा, उसी पोजीशन को ये मेंटेन करके रखना चाहेगा। तो इस पोजीशन को मेंटेन रखने की कोशिश में ये इस गिलास के अंदर गिर जाएगा। तो ये है न्यूटन्स का फर्स्ट लॉ। तो इसका जो दूसरा नाम है, it is also called law of inertia. Next है Newton second law of motion. इसको पढ़ने से पहले देखो, सपोज हमारे पास कोई बॉडी है जो जिसका मास क्या है, m। We have a body of mass m और we velocity के साथ बॉडी चल रही है, तो उसका जो मोमेंटम है, लीनियर मोमेंटम, वो क्या होगा, पी। हमने अभी लीनियर मोमेंटम की डेफिनेशन बताई थी। तो उसमें देखो अगर बॉडी ने चलना शुरू किया स्टार्टिंग में, अगर उसका जो इनिशियल मोमेंटम है, हमारे पास कोई बॉडी है, let a body of mass m moving with initial velocity u, body की जो इनिशियल वेलोसिटी है वो है u और उसकी जो फाइनल वेलोसिटी है, फाइनल वेलोसिटी सपोज v और मास क्या है बॉडी का, m। तो इसका अगर इनिशियल मोमेंटम की बात करें, इनिशियल मोमेंटम क्या हो जाएगा, पी वन, पी वन मान लेते हैं, suppose initial momentum is P one. Final momentum, final momentum suppose क्या हो जाएगा, पी टू। अगर चेंज इन मोमेंटम की बात करें तो change in momentum of the body क्या हो जाएगा, P two minus P one. Change in momentum हो जाएगा P two minus P one. अब rate of change of momentum अगर लिखें, रेट ऑफ चेंज मीन्स अगर रेट की बात करते हैं तो यानी हमें उस क्वांटिटी को टाइम से डिवाइड करना होता है। तो rate of change of momentum जो होगा हमारा, rate of change of momentum वो जाएगा P two minus P one upon time को ले लेते हैं यहाँ पे टी। तो टाइम से डिवाइड करने के बाद इस क्वांटिटी को हम बोलते हैं rate of change of momentum. तो सेकंड लॉ के अकॉर्डिंग क्या होता है, जो rate of change of momentum होता है वो directly proportional to applied force होता है। यानी हमने एक बॉडी जो इनिशियल वेलोसिटी you से चल रही थी उसके ऊपर हमने फोर्स लगाया और उसकी जो फाइनल वेलोसिटी होगी वी, तो उसका जो चेंज इन मोमेंटम है वो है P two minus P one, but उसका जो rate of change of momentum है वो है P two minus P one upon T. तो ये जो rate of change of momentum है वो directly proportional to applied force है। इस इक्वेशन को हम लिख सकते हैं F proportional to P two minus P one by T. तो देखो अगर rate of change of momentum को हम डेल्टा पी से डिनोट करें तो यहाँ टाइम का भी चेंज हुआ है। स्टार्टिंग में अगर हम इनिशियल टाइम ज़ीरो लेंगे और फाइनल टाइम अगर टी है तो चेंज इन टाइम को हम लिख सकते हैं डेल्टा टी। क्या लिख सकते हैं? Delta t. तो हमारी इक्वेशन बनेगी F proportional to delta P by delta T, या फिर एफ प्रोपोर्शनल टू अगर डेरिवेटिव की फॉर्म में इसको अगर हम लिखते हैं तो D P upon D T, F proportional to D P by D T. अब प्रोपोर्शनैलिटी हटाएंगे तो क्या लगाएंगे, कांस्टेंट लगाएंगे, F equal to K D P by D T. यहाँ पे जो ये के है ये है कांस्टेंट ऑफ प्रोपोर्शनैलिटी, इसकी जो वैल्यू है वो हम वन लेते हैं। यहाँ पे अगर के को वन पुट करें तो F is equal to D P by D T. तो ये है हमारा न्यूटन्स सेकंड लॉ। तो यही इसकी स्टेटमेंट है। देखो स्टेटमेंट में भी हमने क्या लिखा हुआ है, the rate of change of linear momentum of a body is directly proportional to external force applied on the body, यानी F proportional to D P by D T and we are free to choose the value of constant of proportionality. K की वैल्यू हम यहाँ पे वन पुट करते हैं तो F is equal to D P by D T. ये हमारा हो गया न्यूटन का सेकेंड लॉ। अब इसमें देखो अगर एग्जाम्पल की बात करें तो देखो एक cricketer lower his hands to catch a ball. आपने कभी क्रिकेट मैच में देखा होगा कि कोई भी जब कैच पकड़ता है क्रिकेटर तो वो अपने हाथों को पीछे की ओर हटा लेता है। ऐसा वो इसलिए करता है क्योंकि देखो न्यूटन के सेकंड लॉ के अकॉर्डिंग हमने अभी क्या पढ़ा कि F proportional to D P by D T. ऐसा करके हाथों को पीछे करके वो क्या करता है, टाइम को इंक्रीज करेगा। तो टाइम को इंक्रीज अगर होगा, टाइम अगर इंक्रीज होगा तो जो, जो है फोर्स क्या होगा, कम होगा, यानी उसे कम फोर्स लगाना पड़ेगा, कम फोर्स लगाना पड़ेगा और उसके जो हाथ है वो इंजर्ड नहीं होंगे, उसे चोट कम लगेगी, कम से कम फोर्स उसे लगाना पड़ेगा। तो ऐसा करके वो क्या करता है, टाइम को बढ़ा देता है।
एक और एग्जांपल की अगर बात करें तो देखो, अगर कोई एथलीट है, आपने देखा होगा कि कोई भी एथलीट है जब बहुत स्पीड से दौड़ता हुआ आ रहा है और जब उसके रुकने का टाइम होगा तो वो अपनी जो स्पीड है उसको थोड़ा सा स्लो कर लेता है। ऐसा तो नहीं है कि वो बहुत तेज़ स्पीड से भागा और एकदम रुक जाता है, ऐसा कभी नहीं होता। तो क्या होता है कि बहुत ही स्पीड से दौड़ के आ रहा कोई भी एथलीट जो जब रुकने का टाइम होगा तो वो अपनी स्पीड को स्लो कर लेगा। ऐसा वो इसलिए करता है कि स्पीड को स्लो करने से क्या होगा, उसका मोमेंटम कम हो जाएगा। मोमेंटम कम होगा और स्पीड को स्लो करेगा तो क्या हो जाएगा, उसका जो रुकने का जो टाइम है वो इंक्रीज़ होगा। और टाइम इंक्रीज़ होने से क्या होगा, ये टाइम इंक्रीज़ होने से क्या होगा, उसका जो फोर्स है उसे कम से कम फोर्स लगाना पड़ेगा रुकने के लिए। तो ये इसकी एप्लीकेशन है न्यूटन के सेकंड लॉ की। क्लियर है ये। उसके बाद डिस्कस करते हैं what is Newton's third law. Newton's third law discuss करने से पहले से देखो एक एग्जांपल देखते हैं। अगर आपने कोई स्प्रिंग देखा हो, स्प्रिंग, अगर उस स्प्रिंग को हम कंप्रेस करें, स्प्रिंग को कंप्रेस करेंगे तो क्या लगता है कि स्प्रिंग जो है हमारे हाथों के ऊपर जो है फोर्स लगा रहा है, ऐसा लगता है ना। तो देखो क्या होता है कि किसी भी बॉडी के ऊपर अगर हम फोर्स लगाते हैं तो बॉडी भी क्या करती है, इक्वल फोर्स जो है हमारे ऊपर भी लगाएगी। यानी देखो अगर जैसे हमने कोई बॉल है, अगर किसी बॉल के साथ हम किसी फ्लोर को हिट करें या किसी दीवार को हिट करें तो बॉल जो है बाउंस बैक होके हमारी तरफ वापस आएगी। यानी जो बॉल हमने दीवार की तरफ फेंकी या फ्लोर की तरफ फेंकी वो क्या है, एक एक्शन है। और जो ग्राउंड ने या फिर दीवार ने हमें जो बाउंस बैक करके बॉल को हमारी तरफ पहुंचाया वो क्या है, एक रिएक्शन है। यानी जितना फोर्स हमने बॉल पे लगाया उतना ही फोर्स जो है दीवार ने बॉल के ऊपर लगाया। तो इससे क्या मीनिंग निकल रहा है कि जो एक्शन और जो रिएक्शन है वो क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, अपोजिट होते हैं। हमने जो, हमारी जो फोर्स की डायरेक्शन थी वो दीवार की तरफ थी, लेकिन दीवार ने जो रिएक्शन दिया उसकी जो डायरेक्शन है वो हमारी तरफ है, यानी अपोजिट है। डायरेक्शन क्या है, अपोजिट है। तो इसकी जो स्टेटमेंट है न्यूटन्स थर्ड लॉ की वो यही है, to every action there is an equal and opposite reaction. To every action there is an equal and opposite reaction. या फिर इसको हम क्या लिख सकते हैं, action and reaction are equal and opposite. Action and reaction are equal and opposite. तो ये इसका फर्स्ट एग्जाम्पल न्यूटन का थर्ड लॉ का, when a ball is struck against a wall, floor या फिर floor, it exert a force on the wall, the ball rebounds with an equal force exerted by the wall. यानी जब भी हम किसी बॉल के साथ किसी दीवार को या फ्लोर को हिट करेंगे तो जो है वो सेम फोर्स के साथ हमारी तरफ आएगी। एक एग्जाम्पल क्या हो सकता है इसका, a book lying on a table, इसमें एक्शन रिएक्शन कैसे है, इक्वल एंड अपोजिट। जो बुक है वो फोर्स डाल रही है टेबल के ऊपर और जो टेबल है इक्वल फोर्स डाल रही है अपोजिट डायरेक्शन में बुक के ऊपर। तो ये जो एग्जाम्पल है ये न्यूटन के फर्स्ट लॉ का भी एग्जाम्पल है और न्यूटन के थर्ड लॉ का भी एग्जाम्पल है। फर्स्ट लॉ में भी क्या कह सकते हैं कि अगर जैसे बुक जो रखी होती है टेबल पे वो रेस्ट पे रखी हुई है और अपनी पोजीशन को तब तक वो चेंज नहीं करेगी जब तक हम उसके ऊपर कोई फोर्स एग्जर्ट ना करें। क्लियर? तो ये थे Newton's laws, very important topic of unit number 3 of Class11. तो इसकी प्रैक्टिस कर लेना और बहुत अच्छे से और कॉपी पे इसको अच्छे से नोट कर लेना।